हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके YouTube channel my IGNOU solutions में। एंड मैं प्रेरणा सिंह आज की वीडियो में डिस्कस करूंगी BEGLA 135 English in daily life के फ्री Solved Assignment 20 से इक्कीस तक के लिए। यानी कि जिन students ने जुलाई 2020 में एडमिशन लिया है, ये Assignment केवल उन students के लिए है। और अगर आपको इन Assignment का PDF चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। एंड अदरवाइज जब मैं आपको Assignment दिखाऊं तो आप इजीली वीडियो को पॉज करके आप इन Assignment को नोट डाउन भी कर सकते हैं। सो students, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो आने वाली वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं अपने फ्री Solved Assignment. तो ये देखिए students, आपकी जो Assignment है English in daily life BEGLA 135, तो यहाँ पे आपकी जो Assignment है वो आपके टोटल 100 मार्क्स के आपके Assignment होते हैं, जिनमें आपको सभी क्वेश्चंस को आपको अटेम्प्ट करना होता है, सभी क्वेश्चंस के आंसर्स आपको लिखने होते हैं। तो ये देखिए students, यहाँ पे जो आपके Assignment है वो आपके तीन सेक्शंस में डिवाइडेड हो रखे हैं, section A, section B and section C. तो फर्स्टली मैं आपके साथ जो सेक्शन ए है वो मैं आपसे डिस्कस कर लेती हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पे एक पैसेज दे रखा है, उस पैसेज को पढ़ के आपको इसमें दिए गए क्वेश्चंस के आंसर्स आपको देने हैं। ये देखिए, ये आपको पैसेज रीड आउट करना है, देन ये आपके जो क्वेश्चंस हैं इनके क्वेश्चंस के आंसर्स आपको देने हैं। ठीक है, ये देखिए आपको दो क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे सेक्शन ए में। एक है आपको पैसेज पढ़ के इनके आंसर्स आपको शो करने हैं और सभी क्वेश्चंस के सामने उनके मार्क्स भी बता रखेंगे कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क्स का है। और ये देखिए क्वेश्चन नंबर 2, ये आपके 10 मार्क्स का है। ये आपका सेक्शन बी है, इसमें आपको टोटल 3 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, फिर आता है आपका सेक्शन सी। सेक्शन सी में आपको टोटल 2 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे जिनके आंसर आपको एक्सप्लेन करने हैं। तो students, मैंने आपको तीनों ही सेक्शंस दिखाए, section A, section B and section C. तो आपको तीनों ही सेक्शंस के क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करना है, आप कोई भी क्वेश्चंस नहीं छोड़ सकते। सो students, अब हम चलते हैं इन क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस पर। और अगर आपको इन सॉल्यूशंस को लिखना है तो आप इजीली वीडियो को पॉज करके आप इन सॉल्यूशंस को लिख, लिख सकते हैं। तो मैं बहुत ही धीरे-धीरे जो सॉल्यूशंस हैं उनको मैं डाउन करूंगी ताकि आप लिख पाएँ। ये देखिए सेक्शन ए, इस पैसेज को पढ़ के आपको इनके जो क्वेश्चंस हैं उनके सॉल्यूशंस आपको निकालने हैं।
ये देखिए क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन है। जैसे कि क्वेश्चन नंबर वन बोला गया है A according to the writer what have past experiences of new year resolutions taught us. इसका बी है why according to the writer to most of us fail in your effort for self improvement. C है why did the writer not carry out his resolutions on new year day. इसका डी है the writer eventually failed to implement his new year resolutions because. Give a suitable title to the passage. तो ये देखिए यहाँ से आपका सेक्शन भी आपका स्टार्ट होता है जिसका क्वेश्चन नंबर वन है fill in the blanks with one of the past tenses, simple past, past continuous, present perfect continuous और past perfect continuous. In some cases for then one answer is possible, the first one is done for you. ये देखिए टू क्वेश्चन थ्री। और ये देखिए आपका सेक्शन सी है जिसका क्वेश्चन नंबर वन है write a biographical sketch and about five to fifty words of a great social worker who impacted society positively. Write about his her contributions and her and the causes that were is posed. देखिए क्वेश्चन नंबर टू। सो स्टूडेंट्स यहीं पे आपकी जो Assignment है वो कंप्लीट होते हैं और अगर आपको इन Assignment को नोट डाउन करना है तो आप इजीली वीडियो को पॉज करके आप इन Assignment को नोट डाउन भी कर सकते हैं। एंड अदरवाइज़ अगर आपको इन Assignment का पीडीएफ चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कीजिए, कॉन्टैक्ट नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। सो स्टूडेंट्स आज की वीडियो में हमने डिस्कस करा BEGLA 135 English in daily life के फ्री Solved Assignment बीस से इक्कीस तक के लिए। सो स्टूडेंट्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को do like share and comment करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें।